हाँ तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गुजरात टाइटंस वर्सेस सनराइजर्स हैदराबाद के बीच खेले जाने वाले आईपीएल टी ट्वेंटी के नेक्स्ट मुकाबले के बारे में। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ Grand league टीम के बारे में। फ्रेंड्स, अगर आप फैंटेसी में खेल रहे हो तो आप किस तरह से Grand league की टीम बना सकते हो। अगर आप Grand league की टीम बनाते हो, अगर आप फैंटेसी में खेल रहे हो Grand league, तो आपको किस तरह से टीम बनानी है, कौन से कॉम्बिनेशन आपके होने चाहिए, किसे आपको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना है, हर एक चीज़ यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो होने वाला है थोड़ा सा शॉर्ट में ये वीडियो होने वाला है, क्योंकि जो हमारा डिटेल वीडियो है, small league वाला वीडियो है, वो ऑलरेडी हमारा जो ऑफिशियल चैनल है मनी गुरुजी उस पर मैंने दे दिया है। यहाँ पर हम ओनली Grand league टीम के बारे में बात करेंगे। फ्रेंड्स, एक चीज़ और बता देता हूँ, टेलीग्राम पर रोजाना चल रहे हैं एक लाख रुपए तक के गिव अवे। टेलीग्राम के लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया, तो जल्दी से टेलीग्राम पर हमें फॉलो कर लीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैच डिटेल देख लेते हैं, पॉसिबल प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं, उसके बाद हम टीम के कॉम्बिनेशन देखेंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, मुकाबला होगा गुजरात वर्सेस हैदराबाद के बीच में। 27 तारीख को मुकाबला होगा शाम को साढ़े सात बजे से वानखेड़े क्रिकेट स्टेडियम पर यह मुकाबला खेला जाने वाला है। अगर फ्रेंड्स शॉर्ट में मैं बात करूँ यहाँ के पिच रिपोर्ट के बारे में, तो ये जो पिच है पूरी तरह से बल्लेबाजी अनुकूल विकेट है, क्योंकि यहाँ का जो ग्राउंड है थोड़ा सा छोटा है, यहाँ की बाउंड्रीज थोड़ी छोटी है, तो एक अच्छा स्कोर हमें यहाँ पर देखने को मिल सकता है। मैं मान के चलूँगा एक सौ सत्तर प्लस स्कोर हमें यहाँ पर देखने को मिल सकता है। बाकी जो इन्फॉर्मेशन है सारी मैंने आपको हमारे जो मनी गुरुजी ऑफिशियल चैनल है वहाँ पर मैंने आपको दे दी है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में, उसके बाद हम डायरेक्टली देखेंगे Grand league टीम देखेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लें गुजरात टाइटन की टीम से। तो गुजरात टाइटन की टीम से आप देखोगे शुभमन गिल के साथ में रिद्धिमान साहा आपको ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। फिर यहाँ पर हार्दिक पांड्या है, डेविड मिलर, अभिनव मनोहर, रा, राहुल तेवतिया, राशिद खान, फिर हम देखेंगे अल्जारी जोसेफ, लोकी फर्ग्यूसन, यश दयाल और मोहम्मद शमी। अब फ्रेंड्स, Grand league टीम आप बना रहे हो तो आपको पता होना चाहिए कि कौन सी टीम की बल्लेबाजी मजबूत है, कौन सी टीम की गेंदबाजी मजबूत है। तो आप देखोगे गुजरात की जो गेंदबाजी है बहुत ज़्यादा कमाल की है, मोहम्मद शमी, यश दयाल, लोकी फर्ग्यूसन। फिर हम बात करें यहाँ से अल्जारी जोसेफ, राशिद खान। यहाँ पर मैं थोड़ा सा हाईलाइट करूंगा, वो करूंगा यश दयाल को, बहुत कमाल की गेंदबाजी इन्होंने की है, लोग इनको अवॉइड कर रहे हैं, आपको Grand league तक ये बंदा जीता सकता है। तो पांच इनके टीम के मेन गेंदबाज, अगर इनमें से कोई नहीं चलता तो फिर हार्दिक पांड्या सिक्स ऑप्शन है बॉलिंग, इस बात को भी आपको ध्यान में रखकर चलना है। तो बॉलिंग बहुत अच्छी है। और सेवंथ ऑप्शन है वो है राहुल तेवतिया का। तो बहुत अच्छी टीम है। यहाँ पर गुजरात की अगर बल्लेबाजी की बात करूँ तो स्पेशल शुभमन गिल बहुत अच्छे बहुत अच्छा प्लेयर है, हार्दिक पांड्या है, फिर डेविड मिलर जैसे प्लेयर इनकी टीम में, तो काफ़ी अच्छा स्कोर भी ये टीम बना सकती है। फिर हम देखेंगे यहाँ से सनराइजर्स हैदराबाद की टीम से। तो सनराइजर्स हैदराबाद की टीम प्रॉब्लम क्या आ रही है? प्रॉब्लम ये आ रही है कि अगर गुजरात की, अगर आप देखोगे ये गुजरात की टीम है, गुजरात की टीम की अगर बॉलिंग बहुत अच्छी है तो सनराइजर्स हैदराबाद टीम की बल्लेबाजी बहुत अच्छी है। अब आप देखोगे इनके पास केन विलियमसन जैसा बड़ा प्लेयर है, अभिषेक शर्मा फॉर्म में चल रहे हैं, राहुल त्रिपाठी फॉर्म में चल रहे हैं, एडम मकरम है, निकोलस पूरन है, तो बहुत कमाल की इनकी भी हमें बल्लेबाजी नजर आती है। अब इस टीम की अगर मैं गेंदबाजी की बात करूँ तो इस टीम के पास आप देखोगे जगदीशा सुचित बहुत अच्छे गेंदबाज है, मार्को जेंसन लास्ट मैच में तीन विकेट लेकर गए थे, भुवनेश्वर कुमार आप सभी जानते हो, टी नटराजन बहुत कमाल की गेंदबाजी इस सीजन में की, हर मैच में आपने देखो आप देखोगे इन्होंने विकेट निकाले। फिर उमरान मलिक ने भी आप देखोगे बहुत अच्छी गेंदबाजी की है इस सीजन में, हालांकि ज़्यादा एक्सपीरियंस यहाँ पर नजर नहीं आता, लेकिन आप Bhuvneshwar, T Natarajan, Marco Jansen बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो चलिए हम डायरेक्टली देखेंगे टीम के कॉम्बिनेशन। तो फ्रेंड्स पहले तो मैं डायरेक्टली आपको ड्रीम की टीम बता देता हूँ मेरी ड्रीम की टीम क्या रहने वाली है, फिर मैं आपको बताऊंगा Grand league टीम के कॉम्बिनेशन। तो आप देखोगे यहाँ पर Nicholas Pooran, Kane Williamson, Rahul Tripathi, Shubman Gill, चार मेन बल्लेबाज, फिर हार्दिक पांड्या फिफ्थ ऑप्शन हो गए, फिर Bhuvneshwar Kumar, T Natarajan, Marco Jansen, Mohammed Shami, Rashid Khan और लोकी फर्ग्यूसन। तो फ्रेंड्स ये जो टीम है ये small league की टीम है मेरी ड्रीम की। अब हम बात करेंगे Grand league टीम कॉम्बिनेशन के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको क्लियर कर दूं, जो मैं Grand league के कॉम्बिनेशन बताने वाला हूँ, जो आप ये ऐप देख रहे हो ये ऐप है fan to play app. Fan to play app बहुत अच्छा ऐप है। यहाँ पर मैं ज़्यादातर Grand league खेलता रहता हूँ क्योंकि यहाँ पर जो मेरे पास बोनस होता है पच्चीस परसेंट तक बोनस मैं यहाँ पर यूज़ कर सकता हूँ। पहले डिपॉजिट पर ये ऐप दो सौ परसेंट बोनस भी मुझे दे रहा है, मतलब दो सौ परसेंट तक बोनस भी ये ऐप दे रहा है। साथ ही साथ हम बात करें यहाँ पर तो रियल कैश भी आपको मिल रहा है, जो कि ऑफर मैंने टेलीग्राम पर सेंड कर दिया। तो बहुत अच्छा ऐप है फैन टू प्ले ऐप। अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया तो लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार जाके फैन टू प्ले को डाउनलोड जरूर कीजिएगा। यहाँ पर जो कंपटीशन है, सॉरी जो कॉन्टेस्ट है वो बहुत ज़्यादा अच्छे कॉन्टेस्ट इन्होंने बना रखे और कंपटीशन भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा कम है। आप आपकी मर्जी से किसी भी प्लेयर को ले सकते हो, यहाँ पर आप दो बल्लेबाज भी ले सकते हो, तो एक अच्छा कॉम्बिनेशन भी आप यहाँ पर बना सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स थोड़ा सा मैंने कॉम्बिनेशन बनाया है ड्रीम टीम को नजर रखते हुए फैन टू प्ले ऐप के। फैन टू प्ले ऐप की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी, तो आप डाउनलोड कर लीजिए। पहले मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन से प्लेयर अवेलेबल है कौन से नहीं है। निकोलस पूरन है, रिद्धिमान साहा है, दोनों में से आप किसी को भी ले सकते हो। फिर हम बात करें टीम के कॉम्बिनेशन में आगे आपको बताऊंगा। फिर हम बात करें बल्लेबाजी सेक्शन में केन विलियमसन है, शुभमन गिल है, राहुल त्रिपाठी है, अभिषेक शर्मा है, डेविड मिलर है। इन पांचों में से आप किसी को भी ले सकते हो, पांचों ही अच्छा काम कर रहे हैं अपनी टीम, अपनी अपनी टीम के लिए। फिर अभिनव मनोहर ठीक ठाक ऑप्शन रहेंगे। फिर यहाँ से हम देखेंगे ऑलराउंडर सेक्शन में तो हार्दिक और एडम मार्करम का ऑप्शन है। हार्दिक बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों से कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, वहीं पर एडम मार्करम गेंदबाजी ज़्यादा नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ एज ए बल्लेबाजी आप एडम मार्करम को अपनी टीम में लेकर चलना। राहुल त्रिपाठी का ज़्यादातर रोल अभी तक रहा नहीं है इस सीजन में। फिर शशांक सिंह का भी ऑप्शन है, इनको भी ज़्यादा मौका नहीं मिला इस सीजन में। फिलहाल मैं एडम मार्करम, हार्दिक पांड्या को जगह दी है। गेंदबाजी, अब दोनों ही टीमों की गेंदबाजी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है क्योंकि राशिद खान है, लोकी फर्ग्यूसन है, मोहम्मद शमी है, मार्को जेंसन है। फिर हम देखेंगे यहाँ से अलजारी जोसेफ है, जगदीशा सुचित है। फिर आप देखोगे भुवनेश्वर कुमार, टी नटराजन, यश दयाल, ये तीनों प्लेयर आपके लिए स्पेशली Grand league पिक बन सकते हैं। इस बात को आपको ध्यान में रखकर चलना है। फिर नीचे के ऑप्शन की बात करूँ तो नीचे सारे ऑप्शन रिस्की रहने वाले। हालांकि उमरान मलिक बहुत एक तरफा ये बंदा आपको Grand league, Grand league नहीं तो मिनी Grand league तो वोन करवा ही सकता अगर चल गया तो। चलिए अब हम टीम के कॉम्बिनेशन की बात कर लेते हैं।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको पांच कॉम्बिनेशन बताने वाला हूँ। पांच कॉम्बिनेशन से आप बीस टीम भी बना सकते हो, only captain vice captain change करके। तो पहला जो मेरा कॉम्बिनेशन है कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगा। आप देखोगे इसमें मैंने क्या किया, Alzarri Joseph, Mohammed Shami, Rashid Khan, Lockie Ferguson, Hardik Pandya, पांचों ही गुजरात के मेन गेंदबाज मैंने लिए, क्योंकि हार्दिक पंड्या को मैं एज ए ऑलराउंडर अगर गेंदबाजी से कंट्रीब्यूट नहीं करेंगे तो बल्लेबाजी से करेंगे, बल्लेबाजी से नहीं करेंगे तो गेंदबाजी से करेंगे, इसीलिए मैंने हार्दिक पंड्या को अपनी जगह पर बरकरार रखा है। फिर शुभमन गिल, रिद्धिमान शाह ओपनिंग करते तो दोनों को मैंने यहाँ पर लिया है। फिर आप देखोगे Abhishek Sharma, Kane Williamson, Rahul Tripathi, Aiden Markram top four लिए हैं मैंने यहाँ पर इस टीम के, सनराइजर्स हैदराबाद टीम के। जाहिर सी बात है अगर गेंदबाज विकेट गिराएंगे और वहां पर सनराइजर्स हैदराबाद की ये Grand league की टीम है, ध्यान रखना small league की टीम नहीं है। अब सेकंड कॉम्बिनेशन में आपको बताऊंगा ताकि आप इजीली समझ जाओगे। सेकंड कॉम्बिनेशन की अगर मैं बात करूं तो इसमें मैंने क्या किया, इसमें मैंने राशिद खान, मोहम्मद शमी, लोकी फर्ग्यूसन और हार्दिक पंड्या को तो अपनी जगह पर बरकरार रखा है। केन विलियमसन और राहुल त्रिपाठी मेरे फिक्स रहेंगे, शुभमन गिल मेरे फिक्स रहेंगे, तो ये फिलहाल फिक्स रहेंगे। यहाँ पर मैंने क्या किया है, मार्को जेनसन और टी नटराजन दोनों ही विकेट टेकिंग गेंदबाज को मैंने लिया है। निकोलस पूरन और डेविड मिलर मेरी टीम में यहाँ पर आ जाते हैं, तो ये सेकंड कॉम्बिनेशन मेरा बन जाता है। तीसरे कॉम्बिनेशन की मैं बात करूँ, कैप्टन वाइस कैप्टन आपकी भी मर्जी से बनाइएगा। तीसरे कॉम्बिनेशन जो मेरा रहेगा कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगा। इसमें मैंने क्या किया है, Nicholas Pooran, Rahul Tripathi, Kane Williamson और शुभमन गिल को मैंने लिया है। हार्दिक पंड्या मेरे फिक्स रहेंगे। फिर यहाँ से T Natarajan, Bhuvneshwar Kumar, Marco Jansen, Rashid Khan, Mohammed Shami, Yash Dayal. इस टीम के आपको डिफरेंशियल पिक क्या देखने को मिल रही है, यश दयाल बहुत कम लोग लेकर चलेंगे लेकिन हर मैच में ये विकेट निकाल रहे हैं। मार्को जेंसन भी बहुत अच्छे विकेट निकाल रहे हैं और भुवनेश्वर भी एवरेज प्रदर्शन देते आ रहे हैं। तो तीनों को मैंने अपनी टीम में जगह दी है, ये तीनों को लोग अवॉइड करेंगे, अगर तीनों में से एक भी चल गया तो आपकी अच्छी रैंक आ सकती है। फोर्थ टीम की मैं बात करूँ तो मेरा जो फोर्थ कॉम्बिनेशन है, तो मेरा फोर्थ कॉम्बिनेशन भी आप देख लीजिए जो कि भरपूर है मेरा यहाँ पर गुजरात की बॉलिंग से। Lockie Ferguson, Rashid Khan, Mohammed Shami, Alzarri Joseph, Yash Dayal, पांचों के पांचों मेन गेंदबाज मैंने लिए, क्योंकि हो सकता है कि हार्दिक पंड्या इस मैच में गेंदबाजी करे या ना करे। फिर आप देखोगे Rahul Tripathi, Kane Williamson, Aiden Markram और निकोलस पूरन चारों ही मेन बल्लेबाज इस टीम के आ गए। फिर डेविड मिलर और शुभमन गिल दोनों ही मेन बल्लेबाज इस टीम के आ गए। तो एक परफेक्ट टीम मुझे नजर आती है। इसी टीम की आप चार पांच टीम बनाइए और only captain vice captain change कीजिएगा। कहने का मतलब यह है कि एक टीम में आप राशिद खान को कैप्टन करके आप यहाँ पर अल्जारी जोसेफ को वाइस कैप्टन कर सकते हो, एक में आप मोहम्मद शमी को कैप्टन करके राशिद खान को वाइस कैप्टन कर सकते हो। ऐसे ओनली आपको कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज करने। फिफ्थ कॉम्बिनेशन की मैं बात करूं तो मेरा जो फिफ्थ कॉम्बिनेशन है Grand league का आपको जिस प्रकार देखने को मिलेगा, जो कि मैंने आपने काफ़ी बार देखा होगा कि आईपीएल में उलटफेर होते रहते हैं, क्योंकि जो टीम है सनराइजर्स हैदराबाद की बल्लेबाजी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। केन विलियमसन, राहुल त्रिपाठी और निकोलस पूरन बहुत तगड़े प्लेयर हैं, तो अगर इनकी बल्लेबाजी चल जाती है तो मैंने यहाँ से गेंदबाजी भी ली है। भुवनेश्वर, मार्को जेंसन, उमरान मलिक बहुत कम लोग लेकर चलेंगे। फिर टी नटराजन, यहाँ से मोहम्मद शमी और राशिद खान दोनों मेरी टीम में आ गए और यहाँ से हार्दिक पंड्या और शुभमन गिल। तो ये कॉम्बिनेशन में मुझे परफेक्ट नजर आता है। तो ये जो पांच कॉम्बिनेशन है, इन्हीं कॉम्बिनेशन से मैं Grand league को खेलने वाला हूँ। आप किसी भी ऐप पर खेल रहे हो ये पांच कॉम्बिनेशन आप बना सकते हो। ध्यान रखना, Grand league तो आप खेलते हो अच्छी बात है, लेकिन जो मिनी Grand league होती है उसे भी आप ट्राई कीजिए। मिनी Grand league में रैंक अच्छी आने के चांसेस थोड़े से हाई रहते हैं। बाकी मेरी जो फाइनल टीम होगी मैं आपको टेलीग्राम पर दूंगा, टेलीग्राम की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। Thank you very much.